नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं हरियाणा से महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। तो आइए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, खुले में शौच मुक्त देश का पांचवा कौन सा राज्य है? तो पांचवा राज्य बना है हरियाणा। अगर फर्स्ट राज्य की बात की जाए तो फर्स्ट राज्य कौन सा है? सिक्किम। फर्स्ट राज्य कौन सा है? सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हर सर हेलमेट की शुरुआत कहाँ से की गई? तो हर सर हेलमेट की शुरुआत की गई है करनाल से। अगर यहाँ पे हेलमेट की बात करें तो ये हेलमेट कौन सी कंपनी के होंगे? स्टड कंपनी के होंगे। कौन सी कंपनी के? स्टड कंपनी के। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकमात्र व्यक्ति जो मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष रहा है तो वो व्यक्ति हैं बनारसी दास गुप्ता। हाँ जी, ये हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं बनारसी दास गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा के प्रथम उप मुख्यमंत्री थे तो हरियाणा के प्रथम उप मुख्यमंत्री चांद राम थे। अगर बात की जाए दुष्यंत चौटाला की तो दुष्यंत चौटाला इस टाइम सिक्स्थ नंबर के उप मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौंतीसवां सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2020 का उद्घाटन किसने किया? तो चौंतीसवें सूरजकुंड का उद्घाटन किया है राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने। अगर यहाँ पे बात की जाए साथी राष्ट्र एवं राज्य की तो साथी राष्ट्र हैं उज्बेकिस्तान एंड साथी राज्य हैं हिमाचल प्रदेश। अगर यहाँ पे बात करें हम फर्स्ट सूरजकुंड मेला कब आरंभ हुआ तो ये आरंभ हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरजकुंड मेले के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सूरजकुंड मेले के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता धर्मेंद्र और हेमा मालिनी। अभिनेता धर्मेंद्र और हेमा मालिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राज्य का प्रथम कैशलेस मेला कौन सा है? तो राज्य का प्रथम कैशलेस मेला सूरजकुंड मेला। और ये सूरजकुंड मेला कहाँ पे लगता है दोस्तों? फरीदाबाद में, फरीदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा पुलिस में महिला कर्मचारियों की संख्या दस फीट दस फीसदी से बढ़ाकर कितनी कर दी गई? तो दस फीसदी से बढ़ाकर कर दी गई है अब संख्या पंद्रह फीसदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। जिंदल स्टील का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो जिंदल स्टील का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है ऋषभ पंत को। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के किस खिलाड़ी की व्यक्तिगत वर्ग में साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का सम्मान मिला है? तो ये सम्मान दिया गया है बजरंग पूनिया को। अगर बात की जाए बजरंग पूनिया की तो इनका संबंध झज्जर जिले से है। कौन से जिले से? झज्जर जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा पंजाब हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी का नया निर्देशक किसे बनाया गया है? तो नया निर्देशक बनाया गया है सुनील वशिष्ठ जी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मेरा बे-, मेरी बेटी मेरा अभियान पुस्तक की लेखिका कौन है? तो इनकी लेखिका है नीलम तिखरा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा का प्रथम वर्चुअल कोर्ट कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो हरियाणा का प्रथम वर्चुअल कोर्ट स्थापित किया गया है फरीदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। हरियाणा की मशहूर डांसर सपना चौधरी की प्रथम बॉलीवुड फिल्म है दोस्ती के साइड इफेक्ट। जो डांसर है सपना चौधरी, इनकी बॉलीवुड की पहली फिल्म है दोस्ती के साइड इफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पैरा ओलंपिक समिति की नई अध्यक्ष कौन चुनी गई है? तो ये चुनी गई हैं दीपा मलिक। अगर दीपा मलिक की बात करें तो ये सोनीपत जिले से संबंधित रखती हैं। कौन से जिले से? सोनीपत जिले से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपना खुद का सॉफ्टवेयर लागू करने वाली हरियाणा देश की प्रथम पुलिस बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? योगेंद्र मलिक। अगर यहाँ पे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर की बात की जाए तो वो कौन होंगी? साक्षी मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड के नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो वो बनाया गया है गार्गी कक्कड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा युवा कल्याण एवं खेल विभाग का नया निर्देशक किसे बनाया गया है? तो युवा एवं खेल विज्ञान का नया निर्देशक बनाया गया है भूपेंद्र सिंह को। अगर यहाँ पे बात करें खेल मंत्री की, हरियाणा का खेल मंत्री कौन है? संदीप सिंह। कौन है? संदीप सिंह। हरियाणा की प्रथम एरोस्पेस यूनिवर्सिटी कौन सी है? तो राज्य की प्रथम एरोस्पेस यूनिवर्सिटी है हिसार। और हिसार को किस नाम से जाना जाता है? स्टील सिटी के नाम से। Next question, para athlete Deepa Malik को किस देश की सरकार ने सर एडमंड हिलेरी फेलोशिप के लिए चुना? तो न्यूजीलैंड सरकार ने उन्हें यह फेलोशिप दी थी। और आपको पता ही है दीपा मलिक का संबंध कहाँ से है? सोनीपत से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा साहित्य अकादमी का नया निर्देशक किसे बनाया गया है? तो हरियाणा साहित्य अकादमी का नया निर्देशक बनाया गया है पूरनमल गौड़ को। और ये किस जिले से संबंधित है? सोनीपत जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा पुलिस के नए डीजीपी कौन बने? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो हरियाणा पुलिस के नए डीजीपी बने हैं मनोज यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राज्य कवि श्री उदय भानु हंस का निधन कब हुआ? तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, श्री उदय भानु हंस का जो निधन है वो 27 फरवरी 2019 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देश की प्रथम पद्मश्री एवं द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित महिला कौन है? तो देश की प्रथम पद्मश्री एवं द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित महिला है डॉक्टर सुनील डबास। और ये क्या है दोस्तों? कबड्डी कोच हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा राज्य महिला आयोग की उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो हरियाणा राज्य महिला आयोग के की उपाध्यक्ष बनाया गया है श्रीमती प्रीति भारद्वाज को। अगर यहाँ पे अध्यक्ष की बात करें तो अध्यक्ष किसे बनाया गया है? प्रतिभा सुमन को। कौन है? Pratibha Suman. Next question, Haryana Haryana में किस प्रकार के वोटों की पहली बार गिनती हुई है? तो हरियाणा में ETPBS के वोटों की गिनती पहली बार हुई है। अगर ETPBS की फुल फॉर्म देखी जाए तो इसकी फुल फॉर्म है electronical transmitted postal system. Next question, Modi मंत्रिमंडल में हरियाणा के कितने सांसदों को शामिल किया गया है? तो मोदी मंत्रिमंडल में हरियाणा के तीन सांसद शामिल हैं और उनके नाम क्या क्या हैं? रतन कटारिया, रतन कटारिया का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? अंबाला। और राव इंद्रजीत, राव इंद्रजीत का जो चुनाव क्षेत्र है वो गुड़गांव है और कृष्ण पाल गुर्जर का फरीदाबाद क्षेत्र से आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्पना चावला शौर्य पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? तो कल्पना चावला शौर्य पुरस्कार 2019 दिया गया है लेखा लक्ष्मी सिंह चौकन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे बड़ा फुटवियर पार्क कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो वही सबसे बड़ा फुटवियर पार्क स्थापित किया जाएगा खरकौंदा सोनीपत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का प्रथम कैशलेस गांव कौन सा है? तो राज्य का प्रथम कैशलेस गांव है नीला बली। और यहीं पे अगर बात की जाए प्रथम कैशलेस यूनिवर्सिटी की, तो प्रथम कैशलेस यूनिवर्सिटी है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में अटल लाइब्रेरी कहाँ स्थापित की जाएगी? तो राज्य में अटल लाइब्रेरी स्थापित की जाएगी फरीदाबाद में दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटल बिहारी वाजपेयी की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पे स्थापित की जाएगी? तो ये स्थापित की जाएगी करनाल में। अगर बात की जाए करनाल में कहाँ पे की जाएगी तो अटल पार्क में। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है दोस्तों, अटल पार्क कहाँ पे है? तो वो अटल पार्क कहाँ पे है? करनाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, WWE राज्य का प्रथम व्यक्ति कौन है? तो WWE रेसलर राज्य का प्रथम व्यक्ति है सत्येंद्र डागर और ये कहाँ से संबंधित है? सोनीपत से। अगर यहाँ पे फीमेल की बात की जाए तो फीमेल है हमारी कविता दलाल और कविता दलाल कहाँ से संबंधित है? जींद से। इन्हें लेडी खली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश का प्रथम गुलाबी थाना कौन सा है? तो प्रदेश का प्रथम गुलाबी थाना है पंचकुला दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सत्रहवीं लोकसभा में हरियाणा से एकमात्र महिला सांसद कौन है? तो सत्रहवीं लोकसभा में हरियाणा से एकमात्र महिला सांसद है सुनीता दुग्गल और इनका चुनाव क्षेत्र कौन सा है? सिरसा। बात की जाए लोकसभा सीट की तो हरियाणा में कितनी लोकसभा सीट है? दस लोकसभा सीट हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
राज्य सरकार ने पूर्व सरपंचों को कितनी पेंशन देने की घोषणा की है? तो राज्य सरकार ने पूर्व सरपंचों को एक हजार रुपये देने की, एक हजार रुपये पेंशन देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राष्ट्रमंडल टेबल टेनिस फेडरेशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो वो बनाया गया है दुष्यंत चौटाला जी को, और इनका चुनाव क्षेत्र है उचाना, और ये हरियाणा के छठे नंबर के उप मुख्यमंत्री बने हैं इस टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राज्य के किस जिले में पराली से बायोगैस बनाने का पहला संयंत्र लगाया जाएगा? तो ये संयंत्र लगाया जाएगा करनाल में, और करनाल को आपको पता ही है धान का कटोरा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा पुलिस के दुर्गा शक्ति ऐप को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो हरियाणा पुलिस के दुर्गा ऐप शक्ति को दिया गया है आईटी उत्कृष्टता पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा सरकार ने एनीमिया की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है बनाया है? तो हरियाणा सरकार ने एनीमिया की ब्रांड एम्बेसडर बनाया है मानुषी छिल्लर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ब्यूनस ब्यूनस आयर्स एटीपी का खिताब जीतने वाला प्रथम भारतीय टेनिस खिलाड़ी है, तो ये खिलाड़ी हैं सुमित नागर, और इनका संबंध किस जिले से है? झज्जर जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा में दूसरा हर खादी स्टोर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो हरियाणा में दूसरा हर खादी स्टोर स्थापित किया जाएगा झज्जर में। अगर बात की जाए पहले स्टोर की, तो पहला स्टोर कहाँ पे स्थापित किया गया? पंचकुला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस हरियाणवी नेता को youth icon of the year 2019 से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है दुष्यंत चौटाला को। किसको सम्मानित किया गया है दोस्तों? दुष्यंत चौटाला। हरियाणा के किस विश्वविद्यालय में जर्मन भाषा सिखाने का कोर्स शुरू किया गया है? तो ये कोर्स शुरू किया गया है विश्वकर्मा स्किल विश्वविद्यालय में। अगर बात की जाए तो ये विश्वविद्यालय कहाँ पे? दुधौला में। और दुधौला कहाँ पे पड़ता है? पलवल जिले के अंतर्गत आता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हरियाणा भंडारण निगम का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो हरियाणा भंडारण निगम का चेयरमैन बनाया गया है नयनपाल रावत को। अगर बात की जाए इनके चुनाव क्षेत्र की, तो इनका चुनाव क्षेत्र कहाँ पे है? पिरथला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का सबसे साफ सुथरा रेलवे स्टेशन किसे चुना गया है? तो राज्य का सबसे साफ सुथरा रेलवे स्टेशन है अंबाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार 2019 दिया गया है महावीर गुड्डू को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा अंतरिक्ष स्पेस सेंटर की स्थापना कहाँ की गई है? तो हरियाणा अंतरिक्ष स्पेस सेंटर की स्थापना की गई है हिसार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा कला परिषद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो हरियाणा कला परिषद का नाम बदलकर किया गया है कला कीर्ति भवन और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरि आरबीआई की टकसाल राज्य में कहाँ कहाँ पर स्थित है? तो आरबीआई की टकसाल राज्य में है हिसार और फरीदाबाद जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस जिले को नगर परिषद का दर्जा दिया गया है? तो वो नगर परिषद का दर्जा दिया गया है झज्जर को। अब नगर परिषद की जो संख्या है वो कितनी हो गई है? इक्कीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों को बच्चों का आधार कार्ड बनाने में हरियाणा का देश में कौन सा स्थान है? तो वो स्थान है प्रथम स्थान, फर्स्ट रैंक पे आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवगठित हरियाणा योग परिषद का पहला चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है डॉक्टर जयदीप आर्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया के किस शहर में हरियाणा दिवस मनाया गया? तो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में हरियाणा दिवस मनाया गया। और हरियाणा दिवस कब मनाया जाता है? एक नवंबर को दोस्तों। Next question, Him Darshan express train शुरू की गई। तो हिम दर्शन एक्सप्रेस जो ट्रेन है ये वो कालका शिमला मार्ग पर शुरू की गई है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, धनखड़ कमेटी ने किस जिले के रूप में सिफारिश की है? तो वो जिला है गोहाना। और अभी जो जिले हैं वो कितने जिले हैं दोस्तों हरियाणा में? बाईस जिले। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए हमारी वीडियो।